किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल D farming में। किसान भाइयों, आज हम दो ऐसी ज़रूरी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं जिनका प्रयोग अगर आप अपने आलू की फसल में करते हैं तो आलू का विकास अच्छी तरह से होगा, आलू की फसल अच्छी तरह से ग्रोथ करेगी और हमारा आलू वजनदार और चमकदार भी बनेगा, तो जिससे हमारी फसल की पैदावार बढ़ेगी और हमारे किसान भाइयों को ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए पूरी जानकारी लेकर आया हूं, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जो किसान चैनल पर पहली बार आए, नीचे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, उसे दबाएं। पास में जो घंटी है उसे दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल पर सिलेक्ट कर लें। किसान भाइयों, आलू की फसल में अगर हम अच्छी तरह से विकास कर लेते हैं, जड़ों का विकास अच्छी तरह से कर लेते हैं, कंद को बढ़ा लेते हैं, तो हम अच्छा उत्पादन के साथ अच्छा मुनाफा आलू की फसल से कमा लेते हैं। तो इसमें पहली चीज़ का प्रयोग हमें करना है सल्फर। किसान भाइयों, किसी भी फसल को मुख्य रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास के अलावा सल्फर की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि अधिकतर किसान सल्फर का प्रयोग अपनी फसलों में नहीं करते हैं, लेकिन हमारी फसल को सल्फर तत्व की आवश्यकता होती है। सल्फर में मुख्य रूप से सूक्ष्म सूक्ष्म पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो कि फसल की काफ़ी ज़्यादा बढ़वार करते हैं और अच्छी तरह से ग्रोथ करने में मदद करते हैं। बात करते हैं सल्फर के प्रयोग की, तो किसान भाइयों मार्केट में आपको तीन प्रकार के सल्फर मिल जाएंगे। पहला सल्फर पाउडर, दूसरा सल्फर दानेदार, तीसरा सल्फर लिक्विड। किसान भाइयों, अगर आप बुआई के समय सल्फर का प्रयोग करना चाहते हैं तो आप बुआई के समय सल्फर पाउडर का प्रयोग करें, और अगर आपने बुआई के समय सल्फर पाउडर का प्रयोग नहीं किया है तो जब आपके आलू बनना स्टार्ट हो जाए उस उस समय आप सल्फर दानेदार, जो कि सल्फर बेंटोनाइट नब्बे प्रतिशत वाला आता है, उसका प्रयोग पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से करें, जिससे सल्फर फसल की जड़ों तक आसानी से पहुंच सके और फसल में अच्छी तरह से बढ़वार करने के साथ आलू की साइज को बढ़ा सके। अगर आप सल्फर लिक्विड का प्रयोग करते हैं तो इससे फसल की पत्तियां जलने का खतरा रहता है, तो अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आप सल्फर दानेदार का प्रयोग करें। अगर आप सल्फर डालते हैं तो इसका फ़ायदा आपकी फसल को ज़रूर होगा। इसके बाद दूसरी चीज़ हमें प्रयोग में लाना है पोटास। किसान भाइयों, फसल उत्पादन में पोटास का काफ़ी ज़्यादा महत्व माना जाता है, खास करके कंद वाली फसलों में इसका दोहरा रिजल्ट देखने को मिलता है, क्योंकि फस, फसलों का अच्छी तरह से विकास और कंद को बढ़ाने के लिए पोटास का महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है। अगर आप आलू में पोटास का प्रयोग करते हैं तो आलू की साइज़ बढ़ती है, आलू चमकदार और वजनदार बनता है, जिससे हमें अच्छा मुनाफा मिलता है। बात करते हैं पोटास के प्रयोग के बारे में, तो आप बुआई के समय भी पोटास का उपयोग कर सकते हैं, और अगर आपने बुआई के समय पोटास का उपयोग नहीं किया है तो जब आपकी फसल में आलू बनना शुरू हो जाए उसके बाद आप पोटास का उपयोग कर सकते हैं। और इसके अलावा भी आप जीरो जीरो पचास यानी कि पोटास वाटर सोल्यूबल खाद का स्प्रे कर सकते हैं एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से, जिससे आपको दोहरा फायदा मिलेगा। इस स्टेज में आपको जब आलू की फसल में कंद बनना शुरू हो जाए उस समय आप एमओपी यानी कि जीरो जीरो पचास का स्प्रे वाटर सोल्यूबल खाद का करें, जिससे आपकी फसल में कंद का साइज बढ़े और फसल पर तुरंत अवशोषित होकर वो अच्छा रिजल्ट दे सके।
किसान भाइयों, फसलों में अगर आप सल्फर और पोटास का प्रयोग करते हैं तो इसका फ़ायदा आपको ज़रूर देखने को मिलता है, लेकिन अधिकतर किसान पोटास का प्रयोग तो करते हैं लेकिन सल्फर देना अपनी फसल को भूल जाते हैं, जिससे फसल की पोषक तत्वों की कमी रहती है और उत्पादन में गिरावट देखने को मिलती है। तो किसान भाइयों, आप इन दोनों चीज़ों का प्रयोग जरूर करें जिससे आपकी पैदावार में अच्छी तरह से बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और अपने किसान दोस्तों के पास शेयर करें। तो चलिए मिलेंगे ऐसी नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। जय किसान।